All right guys, welcome welcome to the channel. आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ गूगल का फंडामेंटल्स ऑफ digital marketing का एक अच्छा सा रिव्यू। ये एक ऐसा कोर्स है जो मैंने सोचा कि आप में से बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड होंगे। क्यों ऐसा सोचा? तो मैंने मार्केटिंग के ऊपर कुछ वीडियोस बनाए हैं एंड मेरा पहले जो चैनल मार्केटिंग के ऊपर होता था उसमें मुझे काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आई हैं कि आप ऐसे कोर्सेज बताएं जो फ्री हैं but at the same time free course वाला जो एकदम ऐसा होता है ना कि यार इसको कोई भाव नहीं देता, वैसी सिचुएशन ना हो, ऐसा कोर्स हो जो फ्री हो और जिसको मार्केट में जब मैं कहीं अप्लाई करूं, भले मैं इंटर्नशिप के लिए अप्लाई करूं या जॉब के लिए अप्लाई करूं, मुझे भाव मिले because मैंने ये वाला कोर्स कर रखा है। तो वो कोर्सेज हम यहाँ पे आपके साथ शेयर करते आ रहे हैं चैनल पे and this is one of those courses. And ये मुझे कैसे पता है, सात साल हो गए मुझे खुद को मार्केटिंग के फील्ड में, मैंने हायरिंग भी की है बहुत रेगुलरली, मैं टीम लीडरशिप पोजीशंस में ही रहा हूँ। करंटली खुद content marketing and growth marketing का लीड हूँ मैं for crypto jobs list as well. So I have that experience, I have seen the industry, I work with a lot of people, खुद का एजेंसी भी चलाए, तो I know यार कि इस कोर्स में आपको जो सीखने को मिलेगा एंड इस कोर्स का जो ओवरऑल आपको एक मोटा मोटा जो आपको वैल्यू मिलेगी इस कोर्स से, that will have और rather that will get appreciated जब आप अप्लाई करते हैं कहीं पे। And that's what makes it very interesting क्योंकि ये फ्री है, which is I think great. तो वो कोर्स की तरफ चलते हैं, देखते हैं इनके करिकुलम में क्या है एंड वो करिकुलम कहाँ कहाँ आपको इम्पोर्टेंस ला के दे सकता है या कहाँ कहाँ आपको एक एक्स्ट्रा फ़ायदा दे सकता है आपके करियर में, वो देख लेते हैं। तो fundamentals of digital marketing by Google, ये गूगल डिजिटल गैराज पे आपको ये कोर्स मिलेगा, मुफ्त कोर्स एंड 40 घंटे का यहाँ पे इन्होंने इनकी तरफ से वर्कलोड है। क्या ये 40 घंटा लेगा? तो दो उसमें मैं आपको आंसर्स दे सकता हूँ। अगर आपने मार्केटिंग के फील्ड में पहले कदम रख दिया है ऑलरेडी, एंड गाइस तो लाइक बटन तो ज़रूर दबा दें पहले, है ना, बट एनीवेज दबा दें थोड़ा सा, एक गोल रख लेते हैं, हंड्रेड लाइक्स का गोल रख लेते हैं, अगर हो सके तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा, लाइक दिल खुश हो जाएगा पूरा, इतने सारे वीडियोस बनाने का ना पूरा मुझे वो मिल जाएगा एक पेमेंट <laughs> ऐसा समझ लीजिए आप। तो चालीस घंटा अगर आपने मार्केटिंग के फील्ड में ऑलरेडी अपना कदम रख लिया है तो आपको चालीस घंटा से बहुत कम लगेगा। तो आप सोच सकते हैं कि आप दस से पंद्रह घंटे के अंदर इसको ख़त्म कर देंगे। It's one. अगर आप मार्केटिंग में ठीक ठाक नए हैं तो थोड़ा उससे ज़्यादा लगेगा, बट हो जाएगा। बट अगर आप बिल्कुल ही नए हैं तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको तीस से चालीस घंटे के आसपास, करीब करीब उसके आसपास, because आज की डेट में सोशल मीडिया एंड ये सब की हम बातें इतनी सारी सुन लेते हैं सोशल मीडिया पे इन जनरल मार्केटिंग की, कि कुछ चीज़ों को आपको ग्रास्प करने में आसानी हो जाएगी, राइट। सो मोटा मोटा अगर आप बिल्कुल ही बिगिनर हैं तीस घंटा आप पकड़ के चल सकते हैं। आप लगाएं तो अच्छा होगा, अगर तीस घंटा से कम लगाते हैं तो मुझे ये भी लगता है कि यार आप वो चीज़ों को ना अच्छे से ग्रहण नहीं कर पाएंगे। अब मैंने Masters की डिग्री की है, मार्केटिंग स्पेशलाइजेशन है उस Masters की डिग्री की, तो I know it is not just about one course, right, इतने में नहीं होता है। बट अगर हम digital marketing की बात करें तो आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें इस कोर्स से सीखने को मिलती हैं।
राइट। सर्टिफिकेट वगैरह ये लोग बताते हैं कहाँ लगाना है, क्यों लगाना है वगैरह वगैरह वगैरह, आपको समझ ही आ गया है certificate. And certificate by the way जब आप कर लेते हैं ना फाइनल एग्जाम देके, तो कृपया उसको अपने लिंक्डइन प्रोफाइल में लिंक के साथ आप ऐड कर सकते हैं, उसका आपको थोड़ा फ़ायदा यहाँ पे हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं मॉड्यूल्स की तरफ। मैं थोड़ा सा यहाँ पे और जूम इन कर लेता हूँ एंड मॉड्यूल्स की हम यहाँ पे बात करते हैं, राइट। तो पहला मॉड्यूल जैसा कि आप देख सकते हैं इंट्रो इंटू डिजिटल गैराज, इसको आप इग्नोर मार लें, मतलब ठीक है, बेसिक आपको आइडिया पता लग जाएगा कि क्या प्लेटफॉर्म है इनका, because यहाँ पे और भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं सीखने की आपके लिए। ऑनलाइन गोल्स, अपना ऑनलाइन प्रेजेंस कैसे बनाया जाए, मार्केटिंग कैसे की जाए और एनालाइज करके जो जो भी एनालिटिक्स हैं उसको एनालाइज करके अडेप्ट अडेप्ट कैसे किया जाए। तो यहाँ पे बिल्डिंग योर ऑनलाइन प्रेजेंस में आप बेसिक्स सीखेंगे यहाँ पे यार कि आपको, चाहे वो हम वेब प्रेजेंस की बात कर रहे हैं या सोशल मीडिया प्रेजेंस की बात करें, यहाँ पे आप जो प्रिंसिपल सीखते हैं दोस्तों वो आपको ओवरऑल एप्लीकेबल होंगे। उसमें आपको मेरे हिसाब से जो मुझे लगता है, जो मुझे यहाँ पे देख के पता लगा है, I feel आपको सोचना आएगा, राइट। क्योंकि मार्केटिंग में कैसा है, मार्केटिंग काफ़ी फास्ट पेस्ड है एंड इसमें नए प्लेटफॉर्म्स आते जाते हैं, पुराने वाले जो एक जगह बस गए हैं, जैसे Instagram बस गया है, फेसबुक बस गया है, वो तो रहते ही हैं, बट उसके अलावा ना और तरीके आते जाते हैं। और जब मार्केटर्स क्या है, एक तरीके, एक कोई एक मार्केटिंग का टेक्निक है जो बहुत काम करती है, उसको घिस घिस के घिस घिस के ऐसा कर देते हैं कि कस्टमर उस चीज़ पे ध्यान देना ही बंद कर देता है। वहाँ पे फिर मार्केटर्स को इनोवेटिव होना पड़ता है, एक नया तरीका ढूंढना पड़ता है। तो वो जो सोचने का तरीका है ना, वो आपको यहाँ से सीखने को मिलेगा। अब पैरेलल में जब नेक्स्ट पार्ट जो आ जाता है, मेरा करंट रोल इन्वॉल्व्स SEO, मेरा current role involves all of that content, content based like web content based work as well. तो this is right in my backyard today, आज की डेट में, राइट। चूजिंग your online presence से लेके जो इनका नेक्स्ट मॉड्यूल, आप इसको मॉड्यूल थ्री या टेक्निकली मॉड्यूल टू बोल सकते हैं, वहाँ पे आपको how websites work की वेबसाइट इंग्रेडिएंट्स जैसे इन्होंने लिखा है, क्या बिजनेस गोल्स हैं उसके हिसाब से वेबसाइट। तो यहाँ पे बेसिक चीज़ें आप सीखेंगे कि एक वेबसाइट, एक एफिशिएंट वेबसाइट क्या होती है, उसमें for example Google page speed insights है, उसको कैसे यूज़ करना है, उसका आपको क्या फ़ायदा है, क्यों आपको फॉर एग्जांपल आपकी वेबसाइट को जो है मोबाइल फ्रेंडली बनाना है in this case for example, right. So ऐसी बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें कि एक सक्सेसफुल वेबसाइट के अंदर रेसिपीज़ क्या होती हैं उस एक सक्सेसफुल वेबसाइट की, because एक सक्सेसफुल वेबसाइट ना एक एक डिश की तरह, एक मस्त बटर चिकन, बटर पनीर, जो भी है, आप वेज नॉन वेज, राइट। तो उसमें कितना नमक डलना है, कितनी मिर्ची डलनी है, क्रीम डलनी नहीं डलनी, आप, आपका प्याज कैसे कटेगा, छोटा कटेगा लंबा कटेगा, कैसे कटेगा, that makes a difference in the taste of the dish, right. हांडी लंबा प्याज कटेगा, बटर चिकन वगैरह है तो छोटा कट के उसका मसाला बनेगा, राइट। तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आप यहाँ पे सीखेंगे कि वेबसाइट का मसाला बनेगा या प्याज लंबा कटेगा बेसिकली। एंड वो आप यहाँ पे इस इस नॉलेज को अगर आप यूज़ करते हैं तो आपके लिए career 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 opportunities कौन सी ओपन हो जाती हैं दोस्तों।
SEO side पे भी आपके लिए करियर अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी ज़्यादा ओपन हो सकते हैं, बिकॉज अगर आपको ये मॉड्यूल जो बिल्ड योर वेब प्रेजेंस वाला मॉड्यूल है वो पसंद आता है, आप उस पर टाइम स्पेंड करते हैं, तो आप उसी नॉलेज को लेके यूट्यूब पे ए एच रेफ्स का फ्री SEO कोर्स है, अगर आप वो कर लेते हैं तो आप बेसिक SEO एनालिसिस वाली साइड जा सकते हैं, कंटेंट SEO वाली तरफ जा सकते हैं, ऑन पेज SEO वाली तरफ जा सकते हैं, लिंक बिल्डिंग स्ट्रैटेजीज वाली साइड पे जा सकते हैं। So you will end up getting a lot of exposure from that side of things, which I think for a business is extremely important. आप बोलोगे यार, मैं मैं खुद बोलता हूँ SEO उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा जितना पहले रहता था। विद दैट मेरा करंट काम मेजॉरिटी SEO इन्वॉल्व करता है। एंड टू बी ऑनेस्ट, जिन बिजनेसेस के लिए SEO इंपॉर्टेंट है उनके लिए इतना इंपॉर्टेंट है कि उनका तो लाइफ लाइन है, उनका तो खून है बिजनेस का, और जिनके लिए नहीं इंपॉर्टेंट है वो फिर ऐड से अपना काम यहाँ पे चला लेते हैं। Planning your online business strategy. अब इसमें एक फॉर एग्जांपल अगर बिजनेस को ऑनलाइन लेके जाना है तो गूगल पेज वगैरह तो बनाना ही है, गूगल माई बिजनेस वगैरह वाला जो पार्ट है, बट कस्टमर बिहेवियर समझें कि लोग कैसे बिहेव करते हैं, कौन कस्टमर है। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको एक बहुत सिंपल सा एग्जांपल देना चाहूँ तो मार्केटिंग जब कैंपेन आपने बिल्ड करना है या मार्केटिंग स्ट्रैटेजी बिल्ड करनी है तो एक एक बड़ी चीज़ हम डिस्कस करते हैं कि मेरा कस्टमर किस तरह का फ़ोन यूज़ कर रहा होगा। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। हम लोग कल ना एक ओजी इमेजेस जिसको बोलते हैं, तो अगर आप कोई लिंक शेयर करते हैं किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे तो एक प्रीव्यू इमेज आ जाती है उसकी, उनमें चेंज ला रहे थे। एंड हम लोग उसमें जो है open A I chat G P T use करते हैं, जिसमें इमेज है, ओपन इमेज वाली साइट से चीज़ें आती हैं। एंड उसमें हम देख रहे थे कि क्या ऐसा किया जाए कि वो इमेजेस को थोड़ा बेटर करे, रीब्रांड कर रहे हैं, kind of pseudo rebrand. And उसमें एक चीज़ हम डिस्कस कर रहे थे कि यार हम बना रहे हैं इतने बड़े स्क्रीन पे, मेरे पास यहाँ पे एक 27 इंच मॉनिटर है, एक 32 इंच मॉनिटर है, राइट। तो हम लोग वो इमेजेस तैयार कर रहे हैं या इमेजेस के प्रीव्यू तैयार कर रहे हैं जिसके ऊपर फिर चैट जीपीटी और जो एआई वाला हमारा ओपन एआई का जो एपीआई का एक्सेस है वो उसके ऊपर बाकी का जो टेक्स्ट आना है वो वहाँ से फीड कर देगा। बट पॉइंट इज़ वहाँ पे मैं हूँ 32 इंच स्क्रीन पे जब उसको बना रहा हूँ, यूज़र ने आना है किस पे, मैक्सिमम यूज़र्स ने आना है एंड्रॉयड फ़ोन पे या आईफोन पे। आईफोन में भी हमको थोड़ा आइडिया मिल जाता है गूगल एनालिटिक्स से कि हमारी वेबसाइट जब लोग आते हैं तो वो कौन से डिवाइस से आते हैं, आईफोन 11, आईफोन 14, तो आपको पता लग जाता है बेसिकली, थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि कौन सा डिवाइस मैक्सिमम यूजर्स जो है यूज़ कर रहे हैं। अब अगर यूज़र जो है वो आईफोन यूज़ कर रहा है दोस्तों, तो मैं 32 इंच स्क्रीन पे बना रहा हूँ, मुझे दिख रहा है टेक्स्ट इतना बड़ा, यूज़र को शायद इतना सही दिख रहा होगा उसकी स्क्रीन पे। तो हम क्या करते हैं, ये यहाँ पे आता है अंडरस्टैंडिंग कंज्यूमर बिहेवियर एंड वो कैसे जो है इंटरेक्ट करने वाले हैं मेरी वेबसाइट से, मेरे बिजनेस के साथ, राइट। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं उसको बना रहा हूँ, फिर मैं उसको जूम आउट करके इतना सा कर ले रहा हूँ मेरी स्क्रीन पे, इतना सा, और मैं देख रहा हूँ पढ़ा जा रहा है क्या, इतनी दूर से पढ़ा जा रहा है, तो फिर फ़ोन जब बंदा अपने मुंह के सामने रखेगा तो पढ़ पाएगा।
वो वाला एंगल मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ। This all of this comes under understanding कि आपके कंज्यूमर का बिहेवियर क्या होगा, उसका पूरा का पूरा आप बोल सकते हैं कस्टमर जर्नी जो है वो कैसा होगा, राइट राइट फ्रॉम अवेयरनेस, आप अगर मार्केटिंग कन्वर्जन फनल की बात करें, right from awareness to actually buying the product and then becoming your fan और super fan and referring other customers to you. वो पूरे जर्नी में उसका बिहेवियर कैसा है, हर स्टेप पे किस तरह से वो बिहेव करेगा, all of these things come into play as a part of understanding consumer behaviour. आपको पूरी की पूरी सारी चीज़ें इस मॉड्यूल में सीखने को नहीं मिलेंगी, but at the same time you will get enough कि आपको आपका दिमाग इस तरफ चलने लगेगा, which is great in my opinion. Using goals, क्या गोल्स रखने अगेन कि अगर मेरी वेबसाइट पर बंदा आता है तो उसका प्राइमरी गोल क्या होना चाहिए एंड मैं उस हिसाब से मेरे वेबसाइट को, मेरे वेब पेज को जो है ऑप्टिमाइज करूंगा। इस तरह getting started with search, now search engine basics. अब search engine for example relevancy पे चलते हैं, वो रेलिवेंसी में क्या इंपॉर्टेंट है गूगल के लिए, यूजर एक्सपीरियंस गूगल के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे देखना स्टार्ट करेंगे। एंड यहाँ पे आपका अब थोड़ा सा इन डेप्थ चीज़ें गूगल सर्च कंसोल के साथ आप सीखना स्टार्ट करते हैं SEO, राइट, जो कि हमारा नेक्स्ट मॉड्यूल में जिसमें ये लोग डेप्थ में जाते हैं कि SEO का प्लान क्यों होना चाहिए, क्या है, कैसे SEO स्ट्रैटेजी बनानी है, on page SEO, off page में लिंक्स है, लिंक बिल्डिंग स्ट्रैटेजी कैसी होनी चाहिए। आप अगर लो डोमेन रेटिंग वाले वेबसाइट से अपना लिंक ले लेंगे तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, सौ डॉलर दिया, बहुत सारे बैकलिंक्स ले लिए, पर वो बैकलिंक्स आपको घटिया वेबसाइट से मिलते हैं। गूगल ना समझ जाता है, तेज़ है गूगल आजकल, बोलता है हाँ बेटा मेरे से तेज़ हो रहे हो, और चांटा मारता है और आपकी रैंकिंग को गिरा देता है। तो हाई डोमेन रेटिंग वाले वेबसाइट्स के साथ डू फॉलो लिंक्स चाहिए, नो फॉलो लिंक्स नहीं चाहिए, एज एन एग्जांपल ये आप यहाँ पे जो, जो सोच सकते हैं। अब इसमें कीवर्ड स्ट्रैटेजी हो गई से लेके आप जब SEO की बात करें तो SEO is never instant, SEO takes time to get executed. ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे सीखेंगे, right, and I think it is very important. अब बीइंग नोटिस्ड में search engine marketing again, when now we come into the ads and campaigns जो बनाने हैं वो यहाँ पे आपको कैसे बनाने हैं, वो वाला जो पूरा का पूरा अगले दो मॉड्यूल्स में आपको वो सीखने को मिलेगा यहाँ पे, जिसमें अगेन आई थिंक किस तरह के, so for example phrase matches, exact exact matches हो गए, तो वहाँ पे आपको चीज़ें देखने को मिलेंगी कि कैसे जब आपने कैंपेन बनाने हैं कीवर्ड्स। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक अच्छा एग्जाम्पल देता हूँ जो मैंने I think year one and half of my marketing journey में सीख लिया था। तो मैं हम लोग एड कैंपेन चला रहे थे, मैंने एक बहुत बड़ी गलती की वहाँ पे। तो बाय द वे जब गूगल तो एड्स के थ्रू आप कैंपेन चलाते हैं ना, तो गूगल वाले आपको एक बंदा देते हैं या बंदी देते हैं, basically they are your relationship manager समझ सकते हैं। वो आपके साथ फ़ोन पे बात करते हैं, आपको बताते हैं कि आप अपने कैंपेन को बेटर कैसे कर सकते हैं, right, which is great. I think free coaching service है वो गूगल की। आप दो हज़ार तीन हज़ार रुपये का कैंपेन चलाएंगे, गूगल आपको एक इंसान दे देगा।
who is an Google ads expert, right, Google की तरफ से। I think that's very very beneficial. वो आप फ्री होता है, आपको करना ही चाहिए मेरे हिसाब से। तो उसने मेरे को एक चीज़ बताई थी कि सर आपने एड कैंपेन तो चला दी है इस क्लाइंट के, मैंने उसको बताया कि मैं क्लाइंट्स के लिए रन कर रहा हूँ, पर आपने इसमें एक्सक्लूड क्यों नहीं किए कीवर्ड्स, एंड आपके सारे के सारे ब्रॉड मैचेस रखे हैं आपने, इसमें थोड़ा सा आप एग्जैक्ट मैचेस भी डालें, अगर कंपेटिटर का नाम में आप एग्जैक्ट मैच डालें। तो मुझे वहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज़ें सीखने को मिली थी। तो जो मैं आपको मैच और इसकी बात कर रहा था, कीवर्ड्स एक्सक्लूड करना कि मेरी ऐड इस कीवर्ड के लिए कतई नहीं दिखनी चाहिए is as important as saying to Google मेरी ऐड इस कीवर्ड के लिए दिखा दो, उतना ही इंपॉर्टेंस है उसका, नहीं तो आपका पैसा वेस्ट जाता है बहुत बार। That's an interesting interesting insight, right. तो इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। बाय the way, अगर आपको इस तरह की इंसाइट्स जो मैं साथ में सिर्फ, क्योंकि यार जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ ना वो सब पढ़ के भी आप देख सकते हो, but these examples are what makes it worth. Like ये वीडियो आप क्यों देखें, दीज एग्जाम्पल्स जो मैं आपको साथ साथ दे रहा हूँ, जो मैंने सात आठ साल में सीख लिया मार्केटिंग में, एग्जाम्पल्स के तौर पे जो आपको दे रहा हूँ, बता रहा हूँ क्या इंपॉर्टेंट है, that is where the value of this video is. Otherwise तो आप इन टॉपिक्स पे क्लिक करके खुद भी पढ़ सकते हैं यार, इतना क्या मैं बता रहा हूँ, इसलिए मैं क्लिक करके हर टॉपिक के अंदर नहीं जा रहा हूँ, राइट, because वो तो आप खुद कर लेंगे, इतना कोई टेंशन नहीं है, लिंक भी देने की जरूरत नहीं है। Google digital garage digital marketing certificate fundamentals आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाए। लाइक बटन जरूर दबा दें, बस दैट्स ऑल, इतना ही अपना जो है आस्क है आपसे, राइट। अगेन एडवर्टाइजिंग वाला पार्ट आ गया। अब social media basics, I do think Google जो है उसको अच्छे से कवर नहीं करता है, बोलता है deep dive into social media all of these things. मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। For example Google digital garage की अगर मैं इसमें आ जाऊँ, deep dive into social media में आ जाऊँ, राइट, तो आप यहाँ पे देखेंगे आपको अब कंपेटिटर है ना फेसबुक, तो डेप्थ में तो ये जाएगा नहीं, वहाँ प्रॉब्लम है, वहाँ आप फेसबुक का कोर्स करें। फेसबुक का भी ब्लूप्रिंट फ्री वाला अवेलेबल है, तो वहाँ आप वो कर सकते हैं, but this will still be very very important. अब इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है मॉडर्न मार्केटिंग twenty three, twenty twenty three से लेके ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन तक, मेरे हिसाब से मिनिमम अगले चार पाँच साल जो आपकी लाइफ चेंजिंग आपको मार्केटिंग में अपॉर्चुनिटीज़ दिखने वाली हैं वो है मोबाइल बेस्ड एडवर्टाइजिंग। जैसे डिजिटाइजेशन बढ़ रहा है, जैसे रूरल इंडिया के पास मोबाइल्स आ रहे हैं, इंटरनेट का एक्सेस आ रहा है, फाइव जी का एक्सेस आ रहा है, a lot of stuff that happens online is going to be mobile only या मोबाइल स्पेसिफिक। मोबाइल ऑप्टिमाइज्ड अगर आप नहीं हैं as a marketer, you are not efficient in mobile environment, आपको प्रॉब्लम होगा। मोबाइल बेस्ड चीज़ें जो आप सीखेंगे यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कंटेंट मार्केटिंग का भी जो बेसिक्स हैं आपको बहुत अच्छा मिल जाएगा। अगेन आई डोंट थिंक आपको कंप्लीट डेप्थ मिलेगा, उसके लिए आप हबस्पॉट के जो कंटेंट मार्केटिंग के कोर्सेज हैं अगेन फ्री हैं, you can explore those as well. And HubSpot की सर्टिफिकेट्स जो हैं वो भी मैटर करती हैं आपके करियर के लिए एंड आपके रिज्यूमे के लिए, आपके लिंक्डइन प्रोफाइल के लिए। आप चाहते हैं मैं हबस्पॉट के कुछ मार्केटिंग के कोर्सेज का रिव्यू आपको दूं तो वो भी आप मुझे नीचे कमेंट्स में छोड़ सकते हैं and I take it for sure. Email marketing I think again complete आपको पिक्चर यहाँ पे मिल जाएगी, बट स्पेसिफिक प्लेटफॉर्म्स जो हैं लाइक मेल चिम्प में कुछ खामियां हैं, कुछ पॉजिटिव्स हैं, ए वेबर है उसमें बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव्स हैं, खामियां थोड़ी कम हैं एज एन एग्जांपल। तो बहुत सारे वो डेप्थ में आपको जाने नहीं मिलेगा, बट आपको बेसिक्स हर चीज़ के यहाँ पे समझ में आ जाएंगे, इंक्लूडिंग डिस्प्ले। वीडियो में because YouTube belongs to Google, I think video का इनका जो कंटेंट है that is extremely valuable, not there, not fully there again, but it is extremely important. And video based ads and video advertising वाला जो एंगल है इनका बहुत अच्छा ओवरऑल कवर यहाँ पे किया जाता है। एनालिटिक्स में आप थोड़ा ज़्यादा ध्यान दें, मेरे हिसाब से आपको काफ़ी कुछ यहाँ पे सीखने को मिलेगा। एनालिटिक्स में स्पेशली ध्यान दें यहाँ पे, because Google analytics से आप अपने मार्केटिंग कैंपेन को जो है ऑप्टिमाइज कर पाएंगे and there is going to be a lot lot to learn when it comes to analytics. भले ही वो यू टी एम लिंक्स आपके सोर्सेज ट्रैक करना हो या सोर्स मीडियम्स ट्रैक करना हो, या फॉर uh, एग्जांपल कभी कभी लोग बोलते हैं कि बाउंस रेट अच्छा नहीं, कम होना चाहिए वेबसाइट से, बट अगर आप गूगल के एंगल से सोचें, मैं एक टॉपिक सर्च कर रहा हूँ, ठीक है, मैंने बहुत सारे वेबसाइट सर्च किए, मान लो मैं रेसिपी देखना चाहता हूँ, ठीक है, हलवे की रेसिपी देख रहा हूँ, हलवे की रेसिपी मैं मैंने सर्च किया, मैंने एक वेबसाइट खोली, थोड़ा सा देखा, दूसरी खोली, थोड़ा सा देखा, तीसरी खोली, थोड़ा सा देखा, एक वेबसाइट पे थोड़ा सा घूमा, फिर बाहर आ गया, फिर तीसरी चौथी खोली। गूगल ये सब चीज़ें नोट करता जा रहा है कि ये इंसान यहाँ पे आ रहा है, हलवे की रेसिपी देख रहा है, फिर दूसरी वेबसाइट पे जा रहा है, हलवे की रेसिपी देख रहा है, तो ये बंदा इन इस कंटेंट से खुश नहीं हो रहा। फिर एक वेबसाइट आती है जहाँ पे वो बंदा थोड़ा सा ज़्यादा टाइम स्पेंड करता है, बट किसी और पेज पे नहीं जाता, आउट होता है उस वेबसाइट से और सेशन क्लोज कर देता है अपना, मतलब सर्च, इस सर्च के ऊपर काम करना बंद कर देता है। अब गूगल के हिसाब से क्या हुआ यहाँ पे, इस बंदे को इस वेबसाइट के कंटेंट में कुछ वैल्यूएबल दिखा क्योंकि उसने टाइम ज़्यादा स्पेंड किया, सो सेशन लेंथ इंपॉर्टेंट हो गई, बट बाउंस रेट बढ़ गया क्योंकि वो बंदे ने फटाक से आउट हो गया इस वेबसाइट से, राइट। दो पेज नहीं खोले, वन पेज ही खोला, एक पेज में उसको कुछ वैल्यूएबल मिल गया कि उसने सेशन ही क्लोज कर दिया इस specific search term related. Google ने क्या सोचा यहाँ पे, आप खुद सोचें, अब गूगल का एल्गोरिदम क्या सोचेगा, ये बंदे ने इतनी जगह पे आया बट उसको इस वेबसाइट से अपना आंसर मिला, गूगल उस वेबसाइट को प्रेफरेंस देगा। क्यों? क्योंकि उसने यूज़र एक्सपीरियंस को यहाँ पे अच्छा किया है। गूगल के लिए यूज़र एक्सपीरियंस ज़रूरी है, ना कि यूज़र को बनाए रखना गूगल पे पूरा टाइम।
important, right. Google ने बहुत बार अपने बहुत सारे अपडेट्स में प्राइमरीली मेंशन किया है user experience is key for them, right. Relevancy of the search results is very important for them. तो वो रेलिवेंसी जब आ गई, यहाँ पे बाउंस रेट हाई है, लोग बोलते हैं बाउंस रेट कम करना चाहिए, मार्केटर्स यूट्यूब पे बोल रहे हैं बाउंस रेट कम करना चाहिए, बट बाउंस रेट ज़्यादा अगर है तो इट मेक्स सेंस, क्योंकि इंसानों को एक ही पेज में आंसर मिल रहा है उनका। That is what is something that is something that you learn with experience. कहाँ पे वो इंपॉर्टेंट है, कहाँ इस एनालिटिक्स के इन तरह के नंबर्स को किस तरीके से लेना है हमने एज मार्केटर्स, राइट। तो वो सारी चीज़ों का आपको बेसिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो मेक श्योर कि आप यहाँ पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। Online shop, sell more online, I think they are important, not as much. Last के जो तीन मॉड्यूल्स हैं आई थिंक इंपॉर्टेंट है, आप उनके उनको स्किम ज़रूर करें। एग्जाम में क्वेश्चन ज़रूर आएंगे, but they are going to be not as important as the previous ones, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स की अगर मैं बात करूँ तो SEO रिलेटेड जो मॉड्यूल है वो that can make or break your marketing career. This one analytics related can make or break your marketing career. Google ads related जो मॉड्यूल्स हैं, बेसिक मॉड्यूल्स हैं, they can make or break your career. इसके बाद अगर आप गूगल एड्स में इंटरेस्टेड हैं तो गूगल एड्स के सर्टिफिकेशंस अवेलेबल हैं, फ्री वाले भी, that you can take up. And उसमें ऑफकोर्स पेड सर्टिफिकेट्स भी आते हैं जहाँ पे आप एग्जाम दे के पेड सर्टिफिकेट ले सकते हैं, बट आप फ्री सर्टिफिकेशंस भी यहाँ पे ले सकते हैं, and they can also help you out with your career. तो ये ओवरऑल थोड़ी सी समरी है इसको लेके, क्या मॉड्यूल्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्या नहीं हो सकते। अब अगर आप मार्केटिंग साइड पे जाना चाहते हैं, do let me know, आपके questions would be very very happy कि मैं किसी ना किसी तरीके से आप लोगों को इस चीज़ में हेल्प कर पाऊँ। मेरे पूरे एक्सपीरियंस का अगर आप फ़ायदा उठा सकें, be very very happy with that. And of course आपको पता ही है दोस्तों, लाइक बटन ज़रूर दबा दें अगर आप course reviews etcetera etcetera, like online modern course reviews, anything to do with internet. मैं अब खुद security plus, CompTIA security plus is cyber security exam, जो बेसिक्स का एग्जाम होता है, अगर आप साइबर सिक्योरिटी की फील्ड में जाना चाहते हैं, यूजुअली उसको नंबर वन एग्जाम या फर्स्ट एग्जाम की तरह लिया जाता है। मुझे नेटवर्किंग का आदत है बिकॉज मैंने नेट इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की है, बट उसके अलावा मैंने नेटवर्किंग में सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन में मैंने इंटर्नशिप भी की है, so I have that experience. इसलिए मैं कॉम्पटिया डायरेक्ट सिक्योरिटी प्लस वाली साइट पे जा रहा हूँ, जिसमें यूडमी की कोर्सेज हैं, बट गूगल का साइबर सिक्योरिटी कोर्स मैंने खरीदा है। So that's something that I will be doing because मुझे यूट्यूब पे कुछ कंटेंट बनाना है, तो आई थॉट बेस्ट तरीका होता है अगर मुझे खुद पता हो, राइट, एंड मैंने पढ़ा हो एंड मैंने सर्टिफिकेशन लिया हो, ऐसा सर्टिफिकेशन जिसको लोग करने में साल भर लगाते हैं, अच्छी पढ़ाई करनी पड़ती है। So I do that and I keep on creating online security and privacy related content main channel पे। But if that is a certificate, आप चाहते हैं कि मैं उसको भी रिव्यू करूं, मेरा हो जाने के बाद कुछ टाइम मुझे लगेगा, एटलीस्ट मैं एक दो कोर्सेज उसमें कंप्लीट कर लूँ, और कुछ नहीं तो एक दो हफ्ते में कि मुझे क्या अच्छा लग रहा है उस कोर्स में, like a beginners review, I can also do that. ये तो सारे एक्सपीरियंस्ड रिव्यूज़ हो गए, राइट। तो ऑल ऑल दैट फॉर आज का वीडियो। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इसमें आपको कुछ वैल्यूएबल मिला हो। अगर ऐसा है लाइक बटन जरूर दबाएं, चैनल पर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। This is Shivam signing off from a financial funda. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।